गिंगला थाना क्षेतर में मानवता को शर्मसार करने वाला मामला सामने आया आपको बताते हैं यहाँ एक महला और पुरुष को पाच घंटे बंदक बना कर पीटा गया पताया जारा है कि महला के ससूराल वालों को शक था कि पुरुष महला से मिलता है और बात करता है फिर क्या था जब परिजिनों ने महला को उस पुरुष से जैसे ही बात्चीद करते हुए देखा तो उनका गुस्सा फूट पड़ा दोनों को दो अलग-अलग पेड़ों से बांध कर करीब 6 घंटे तक उनकी जम कर पिटाई की गई और मामले की जानकारी लगते ही गिंगला थाना पुलिस मौके पर पहुची और दोनों बंधकों से बंधकों को मुक्त कराया फिल्हाल थाना अधिकारी ने मामला दर्ज करते हुए आरोपियों को हिरासत में ले लिया है और देखिए यह तस्वीर जो आप देख रहे हैं यह उस महला और पुरुष की तस्वीर है जिनको अलग-अलग पेड़ों से बांध दिया गया और करीब 6 घंटे तक जम कर उनकी पिटाई की गई जैसे ही पुलिस मौके पर पहुची तो दोनों बंधकों कोहां से छुड़वाया गया और यहाँ पर मामला दर्ज कर लिया है पुलिस ने तस्वीर जो आप देख रहे हैं यह बंधक युवती और युवक की है और चले आगे बढ़ते हैं भीलवारा के प्रतापनगर थाना इलाके में बेखौफ बदमाशों ने कुमबा सरकल पर एक कार सवार युवक से लूट का प्रयास किया कार के पीछे से तीन बाइक सवार बदमाश आये और कार को रुकुआ कर काच तोड़ दिया आसपस से गुजर रहे लोगों ने पुलिस को सूचना दे और भीड को बढ़ता देख बदमाश भी बाइक लेकर भाग गये मौके पर पहुची प्रतापनगर पुलिस ने पीड़त से घटना की जानकारी ली और पीड़त ने प्रतापनगर ठाने में रिपोर्ट भी दर्ज करवाई है